दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हीरो की तरफ से आने वाली ग्लैमर 125 के बारे में और यहाँ पर हम लोग जानेंगे TVS की राइडर 125 के बारे में डिफरेंस कौन-कौन सी बाइक आपको ज़्यादा ज़्यादा बजट में आपको मिल जाएगी और किस बाइक में ज़्यादा पावर होने के बाद भी प्राइस कम आपको देनी पड़ेगी। तो बने रहिए इस वीडियो में, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बहुत कम समय में मिलने वाली है। तो जैसा कि आपको पता है कि अगर ग्लैमर के प्राइस की बात की जाए तो वो एक्स शोरूम पचहत्तर हज़ार नौ सौ रुपये यानी छिहत्तर हज़ार रुपये से लेकर के पचासी हज़ार रुपये तक जाती है। वहीं अगर राइडर की बात की जाए तो वो सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर के साढ़े पचासी हज़ार रुपये तक जाती है, यानी दोनों के ही प्राइस में जो डिफरेंस है वो लगभग एक हज़ार रुपये का है, चाहे वो मिनिमम हो और चाहे वो मैक्सिमम हो, लगभग एक हज़ार रुपये से ज़्यादा का अंतर नहीं आता है। दूसरी बात अगर आप देखें तो ग्लैमर की 125 सीसी के सीरीज़ में आपको जो पावर है वो थोड़ी सी कम मिलती है। जी हाँ, हीरो का इंजन होने के बाद भी आपको यहाँ पर जो पावर है थोड़ी सी कम मिलती है। अगर मैं आपको बताऊँ तो 125 सीसी का इंजन यहाँ पर भी आपको मिल जाता है, लेकिन जो यहाँ पर पावर और टॉर्क है वो आपको मिल जाता है। मैक्स पावर अगर देखी जाए तो ग्लैमर में आपको मिलती है दस दशमलव आठ चार की। वहीं अगर राइडर की बात की जाए तो वो आपको मिल जाती है मैक्स पावर ग्यारह दशमलव तीन आठ की, यानी कि लगभग लगभग एक पी एस की पावर आपको ज़्यादा मिल जाती है TVS की राइडर में। वहीं अगर मैक्स टॉर्क की बात की जाए तो वो आपको ग्लैमर मिलती है दस दशमलव छः एन एम का। वहीं अगर इसमें बात की जाए TVS Rider की तो वो आपको मिल जाता है ग्यारह दशमलव दो एन एम का। तो लगभग लगभग पॉइंट सिक्स एन एम का टॉर्क आपको राइडर में ज़्यादा मिल जाता है। तो एक तरह से देखा जाए तो लगभग लगभग दस परसेंट के आसपास ज़्यादा पावर परफॉर्मेंस आपको TVS की राइडर दे सकती है एक सौ पच्चीस सीसी के इंजन होने के बावजूद। दूसरी चीज़, आपको TVS की राइडर में आपको थ्री वॉल वाला सिलेंडर मिल जाता है और ग्लैमर में आपको केवल दो वॉल वाला ही सिलेंडर मिलता है। बाकी बात की जाए तो आपको ग्लैमर में आपको किक मिल जाती है, सेल्फ स्टार्ट मिल जाता है, जबकि TVS की राइडर में आपको किक नहीं मिलता है, केवल सेल्फ ही मिलता है। वैसे भी आपको पता है कि आपने अगर कभी भी ज़्यादा हायर सीसी, एक सौ पचास सीसी, दो सौ सीसी, ढाई सौ सीसी के इंजन को चलाया होगा तो वहाँ पर आपको वैसे भी किक नहीं मिलती है, तो लोगों को ऑलरेडी यहाँ पर आदत हो चुकी है। तो देखा जाए अगर ग्लैमर में से इस किक को हटा दिया जाए तो करीब दो हज़ार रुपये और सस्ती हो सकती थी ग्लैमर, लेकिन यहाँ पर हो सकता है कि दो हज़ार रुपये इसी वजह से बढ़ भी गया है ग्लैमर का। दूसरी चीज़, यहाँ पर आपको दोनों ही बाइकों में फ्यूल इंजेक्शन मिल जाएगा, वेट मल्टीप्लेट वाली क्लच मिल जाएगी, फाइव स्पीड का गियर बॉक्स मिल जाएगा। दोनों ही बाइकों का जो माइलेज है वो लगभग सेम है, लेकिन मेनली अगर बात की जाए रोड की प्रेजेंस की तो वो आपको TVS की राइडर बहुत ही बखूबी तरीके से आपको रोड की प्रेजेंस दिलवा सकती है, जो कि आपको पता है कि चाहे वो फ्यूल टैंक हो, चाहे वो इसका हेडलाइट हो, चाहे वो उसकी टेल लाइट हो, कुछ भी आप देख लें, कहीं से भी इस बाइक को देख लें तो आपको जो TVS की राइडर है इसका लुक कहीं ज़्यादा बेहतर लगता है और कहीं ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक लगता है।
वहीं अगर ग्लैमर का लुक देखें तो वो पुरानी वाली ग्लैमर से लगभग मिलता जुलता है, जिसकी वजह से जो लुक है वो पुराना जैसा ही आज तक है। बाकी ग्लैमर में भी आपको हेडलाइट एलईडी की मिल जाती है, टेल लाइट एलईडी की मिल जाती है और जो इंडिकेटर है वो हेलोजन के ही मिलते हैं। और TVS की राइडर में भी जो हेडलाइट है वो एलईडी की है, डीआरएल आपको एलईडी की मिल जाती है, जो इसके टर्न सिग्नल है वो हेलोजन के है और जो इसका टेल लाइट है वो भी एलईडी की ही है। लेकिन जो हेडलाइट है उसकी खूबसूरती TVS Rider में ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर आपको तीन एलईडी लाइट्स का सेटअप दिया गया है, अपर के लिए दो और डिपर के लिए एक। तो कहीं ना कहीं जो खूबी है वो TVS की राइडर में भर भर के दिया गया है। वहीं अगर इसके बात की जाए इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ पर कहीं से कहीं तक भी TVS की राइडर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का किसी भी बाइक से कंपैरिजन हो ही नहीं सकता, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर आपको कलरफुल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जो कि लगभग 300 सीसी की बाइकों में अक्सर आपको देखने को मिल जाती है कभी कभार, वरना और बाइकों में आपको वही ऑरेंज या फिर नेगेटिव वाला ही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। लेकिन TVS की राइडर में आपको कलरफुल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाता है। बाकी इन दोनों ही बाइकों में आपको मोबाइल की कनेक्टिविटी मिल जाएगी, जिसके थ्रू आप जो इन्फॉर्मेशन है वो एक दूसरे से आदान प्रदान कर सकते हैं, कहाँ कहाँ पर, आपके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर से लेकर के आपके स्मार्टफोन तक। तो अब आपके ऊपर है कि इन दोनों ही बाइकों में आप कौन सी बाइक को ज़्यादा पसंद करते हो बाय करने के लिए। ध्यान रहे प्राइस जो है वो दोनों ही बाइकों का लगभग सेम है, लेकिन जो परफॉर्मेंस है और जो लुक है वो राइडर का ज़्यादा अच्छा है, ना कि ग्लैमर का। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी जल्दी से नीचे कमेंट बता देना भाई, वीडियो अच्छी लगी लाइक ज़रूर कर देना। चलिए मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग सी वीडियो में, तब तक यार ख्याल रखना अपना और अपनी Bikes का। Bye bye.